अब लोगों का हमारे चैनल में आज मैं आपके शैंसंग की तीन ऐसी बेस्ट कस्टमाइजेशन के बारे में यहां पर बताऊंगा जिनके बारे में आपको कोई भी नहीं बताएगा दोस्तों यह चो ट्रिक है यह ओनली सैंसंग डिवाइस में ही वर्क करती है तो आपके अदरवाइस किसी भी डिवाइस में यह ट्रिक जो है वर्क नहीं करती है और दोस्तों यह जो है ट्रिक यह अधारित है हमारी गुड्ड लोग अप्लिकेशन के उपर और दोस्तों अगर आपके डिवाइस में 1u2.0 अपडेट आ चुका है तो आप लेटिस्ट जो गुड् तो इसमें गुड्ड लोग अप्लिकेशन जो है पुराना वर्जन आप वहाँ पर वर्क करेगा तो आप पुराना वर्जन वहाँ पर डालोड कीजिएगा तो कैसी वो ट्रिक है और कैसे आपने अपने फो कस्टमाइज करना है पूर आपको यहाँ पे मैं डिटेल में बता बाकी को मैं बाद में वीडियो मना दूंगा अब ही टाइम नहीं है तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे क्विक स्टार के बारे में तो यहाँ पर आप इसे ओन करते हैं तो आप अपने नोटिविगेशन पैनल को कस्टमाइज कर सकते हैं जैसे मालोग कि मैं इसका अ यहाँ पर बात कर सकते हैं तो आप यहाँ पर सकते हैं तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से उसके बाद यहाँ पर सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से उसके बाद यहाँ पर सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से उसके बाद ज यहां से आप आप आएड़ पॉपटन एक परते हैं यहां से आपसें हैं मेरा ये डाटा सिकनल है तो मेरा डालोस। कोई भी देखेगा वहरान रहे जाएगा तो मैं IMS network icon भी यहां से अठा दूँगा तो आप देखेंगे कोई भी देखेंगा भाई आपके फोन में तो आई नहीं रहा है नहीं कुछ वाई रहा है तो आप मतलब कि यहां से किसी की चीज को आप यहां से हाइड कर सकते हैं और आप हाइड कर सकते हैं तो यह बहुत अच्छा option है इससे जो आप अपने जो आपका notification पैनल उसको तो आप कस्टमाइज करी सकते हैं और चीजों को हाइड भी कर सकते हैं ठीक है आप समझ गए होंगे उसका हम जो है task changer के बारे में आप बात करेंगे तो task changer जो है बहुत बढ जैसे आप करेंगे तो grid view में भी आ जाएगा आपको यहां पर बहुत सारे option मिलेंगे राजूल मिलेंगे क्राजूल वाले option बहुत बहुत जादा अच्छा लगता है तो अगर आप अपने navigation keys को यहां पर कस्टमाइज करना चाहते हैं तो यहां से कर सकते हैं तो कैसे करना आ अपने यहां से ओन कर देना ठीक है ओन कर दिया ओन करने के बाद आप जो navigation आपके नीचे को change कर सकते हैं और इनका बहुत सारा option मैं भी यहां पर बताऊंगा बहुत लंबा वीडियो जाने वाला है तो यहां से क्लिक करेंगे तो आपका navigation जो नीचे change होता जा रहा है ठीक है मालो कि add button पे तो मैं अपने हिसाफ से यहां पे button set कर लूँगा मालो कि मुझे यहां पे screen capture चाहिए ठीक है यहां पर मुझे screen capture चाहिए यहां पर मुझे screen capture चाहिए तो आप यहां पर camera भी फीट कर सकते हैं तो आप यहां पर camera भी फीट कर सकते हैं तो आप सेप कर देंगे ठ तो कोई भी देखे कि वह बिल्कुल ही हिरान रहे जाए कि अपने ये नेविगेशन बार को अपने कस्टमाइज कैसे किया है कैसे नहीं और दोस्तों अगर आपके फोन में गुर्लो का अप्लिकेशन नहीं है तो इसका लिंक निचे डिस्क्रिप्शन पर दे दूँगा अब वहां पर जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं लेकिन जैसे ही मुझे कोई ट्रिक मिलेगी इसके उपर तो मैं वीडियो बना दूँगा फिलाल अगर आपके से डिवाइस है तो अफट अपट इसे इंस्टोल कर सकते हैं अपने फोन पर या फिर कोई और ब्रांड का है तो यह था आज का वीडियो मैं आज आ करता हूँ अच्छा लगागा तो बाई बाई चेकर जैहिंद बंदे मातरम